जैपूर में कुरोणा संक्रमन के मामने लगातार बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं ऐसे में कुरोणा वॉर्यर्स दिन रात इस वैश्विक महामारी के खिलाफ मोज़ा सम्हाले हुए है इसी के तहट सिख समाज के और से कुरोणा वॉर्यर्स का सम्मान किया गया CMHO ओफिस में आयुजे 30 कारिक्रम में मुख्य अथिती के रूप में शिकित्सा राज्य मंत्री डॉक्टर सुभाष कर्ग ने शिर्कत की इस दौरान सिख समाज की लोगों ने डॉक्टर्स, नर्सिंग कर्मी और एंबुलेंस कर्मियों को साफा पहना कर सम्मानित किया इसी के साथ शिकित्सा कर्मियों को मेडिकल किट भी उपलब्द कराए गए इस सवसर पर मंत्री सुभाष कर्ग ने कहा कि प्रुदेश में कोरोना का कहर जारी है ऐसे में कोरोना वॉर्यर्स का कारिय सरहानी है करते हैं फिल्ड में आज सिक समार दोरह के समान किया जा रहा है बड़ा अच्छा लगड़ा है अच्छी बात है ऐसे लोगों मनौब बढ़ते नहीं जिसके हम इस इस करोना के खलाब प्रणा कर सकें और उसको रहा सकें बहुत दन्यों मेडिकल स्थाफ जिसमें डॉक्टर्स हैं नरसेज प्रणा मेडिकल स्थाफ है सबienstभ में फायर बेर्ड़ में लोगह की आज जिनका बपराफित बहुत बड़ा रोल है इनके बहुत आभारी है जिन राजस्तान में गर्रणा को इतना कंट्रून कि साथ परसंट डिकवरी रेट आ गया है जो कि एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है हमारे लिए राजस्तान सिक समाज के दौरा कोरोना वारियर्स का यहां सम्मान रखा गया है जो हमारे चिकसा कर्मिय है जिनमें डॉक्टर्स नर्सिंग स्टाफ पैरा मेडिकल स्टाफ प्ल करोना फैला हुआ है उससे मुकाबला करने में उसको हराने में एक जी जान लगा करके जुटे हुए हैं मैं इनके जजबे को इनकी पृत्वद्दता को इनके संगर्स को सलाम करता हूं और उम्मिर करता हूं कि हम सब लोग मिलकर के इसी तरह से एक जुटता दिखा करके इस रूप से उनकी धरम पतिया माता है जो घर पर रह करके और वो पूरा इनको मोरल सपोर्ट दो रही हैं बूस्ट कर